दोस्तों, अब लगभग 10 वर्ष हो चुके हैं, भारत की एक मांग रही है कि जो भारत की credit rating है वो वास्तविकता को नहीं दर्शाती, जो इकोनॉमिक रियलिटीज हैं वो उससे बिल्कुल विपरीत है। अगर आप भारत की credit rating देखें तो वो इटली के बराबर रखी गई है, जबकि दोनों की जो इकोनॉमीज हैं उसमें जो डेट टू जीडीपी रेशियो है, इसके सिवा जो बाकी इंडिकेटर्स हैं इकोनॉमिक ग्रोथ से लेके सब कुछ, दोनों बिल्कुल विपरीत हैं, लेकिन credit rating एक समान है। भारत लगभग 10 सालों से कह रहा है कि इसमें अब वृद्धि होनी चाहिए। चाइना को तो उन्होंने 2009 में upgrade किया था, लेकिन भारत को अब तक इन्होंने upgrade नहीं किया। लेकिन अब सब कुछ बदल रहा है। S&P ने इंडिया का सोवरेन रेटिंग upgrade किया है। अब तक दोस्तों जो स्टेबल रहता था वो पॉजिटिव कर दिया है। हालांकि रेटिंग एजेंसी की अभी भी ट्रिपल बी माइनस है, लेकिन ये भी अब इंप्रूव होगा क्योंकि पहला स्टेप यही होता है, ये जो स्टेबल है वो पॉजिटिव में बदला जाता है। दोस्तों यहां पे हम जानेंगे कि आखिरकार ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, रेटिंग एजेंसी की जो रेटिंग है ये क्या होती है, इसका क्या आउटकम होता है, क्यों भारत के लिए इंपॉर्टेंट है और भारत ने किस प्रकार से तथ्य रखे हैं। इकोनॉमिक सर्वे को मैं यहां पर कोट करूंगा, उसका डेटा दूंगा, जिसके द्वारा बताऊंगा कैसे भारत ने इन क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज का जो ये धंधा सा चला हुआ है, ये धंधा हमेशा के लिए बंद करने के लिए भी कुछ प्रयास किया है। चाइना भी भारत के साथ आया था और अब जब इनको लग रहा है कि इनका ये जो रेटिंग देने वाला बिजनेस है ये लंबा नहीं चलेगा, तो ये भी modi 3.0 के पहले ऐसा लग रहा है अपने अंदर सुधार लाना शुरू कर रहे हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं न्यूज में क्या है। सबसे पहले तो S&P Global ने भारत का जो सोवरेन credit rating है वो स्टेबल से बदलकर पॉजिटिव कर दिया है और कहा है कि भारत के पॉलिसी स्टेबिलिटी भारत में देखने मिल रही है, जो भारत में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट हुए हैं, इन सब से वो बहुत प्रसन्न है और ये सब बता रहा है कि इंडिया की इकोनॉमी आगे चल के ग्रो करने वाली है। उन्होंने कहा कि अभी तो हम triple B minus rating maintain कर रहे हैं और लॉन्ग टर्म के लिए और शॉर्ट टर्म में ए थ्री रेटिंग हम मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन ये जो स्टेबल है अब ये ट्रिपल बी के साथ पॉजिटिव में बदल रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात क्या है कि S&P ने खुद कहा है कि वो भारत में पॉलिसी को लेकर काफी खुश है कि उसमें स्टेबिलिटी देखने मिल रही है, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स भारत में हो रहे हैं, हाई इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट भारत में देखने मिल रहा है, जिस सब से अगर आप देखें तो लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक ग्रोथ की भारत में अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं। दोस्तों ये बिगिनिंग है, क्योंकि अब S&P जब इस प्रकार का upgrade करेगा तो बाकी रेटिंग एजेंसीज, बहुत सारी अन्य रेटिंग एजेंसीज हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं फिच है, मूडीज है, स्टैंडर्ड्स एंड पुअर की बात हो रही है, ये सब भी आने वाले दिनों में अब upgrade इनको भी करना पड़ेगा। दोस्तों ये इसलिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। ये अगर आप देखें तो ये बता रहा है कि इंडियन इकोनॉमी अच्छा कर रही है, इस बात का ये प्रतीक है और भारत में भी जो इकोनॉमिस्ट हैं वो भी इसी के तरफ इशारा कर रहे हैं, उन्होंने अपना एक इंटरव्यू भी दिया है। इसी में दोस्तों अगर आप देखें तो S&P कह रहा है कि फिस्कल एंड मॉनेटरी पॉलिसीज को लेकर भारत में एक कॉशियस स्टैंड है।
वो मॉनेटरी पॉलिसी ऐसी बना रहे हैं कि अंधाधुन उधार किसी को ना मिले। वैसे ही भारत सरकार का भी जो उधार है उस पर भी चेक्स लगा हुआ है, जिस वजह से आने वाले दिनों में भारत सरकार का जो डेट है, जो उधार है, वो कम होगा, इंटरेस्ट बर्डन भी इसलिए कम होगा, और ये सब भारत की इकोनॉमिक रेजिलियंस को और मजबूत करता है। और इसलिए वो खुद कह रहे हैं हम अगले 24 महीने में credit rating इंप्रूव भी करेंगे यदि भारत इसी तरीके से आगे बढ़ता रहा। यदि भारत में, आपको मालूम है वो क्या कहना चाह रहे हैं, क्या ना हो, किस प्रकार से फर्दर अगर पॉलिसी को लेकर वैसे ही अगर फ्रीबीज इकोनॉमी आ गई तो वापस नेगेटिव कर देंगे उनको, इसमें स्टेबल से या फिर स्टेबल कर देंगे पॉजिटिव से, वो उनको करने में देर नहीं लगेगा। लेकिन जैसा लग रहा है उनका कहना है कि आने वाले 24 महीने में इसमें फर्दर अपडेशन होना है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए दोस्तों, credit rating क्या है? ये बेसिकली बताता है कि किसी को उधार दिया जा रहा है तो कितने चांसेस हैं वो उधार लौटा देगा, वो बैंकरप्ट नहीं होगा, दिवालिया नहीं होगा। आज के टाइम में आपको भी अगर बैंक से लोन लेना होता है तो आपका भी ऐसे ही एक क्रेडिट स्कोर आता है जो बताता है कि आपका इकोनॉमी, आपका फाइनेंसेस कितना फंडामेंटली मजबूत है, आप दिवालिया ना हो, आपको उधार दे सकते हैं निश्चिंत होकर के। तो इसीलिए जो लेंडर्स हैं, जो भारत में, जो भारत गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, जो भारत ट्रेजरी मार्केट में जीसेक्स निकाल रहा है, वो क्या है? भारत सरकार का उधार है। तो वो अगर भारत की credit rating ऊपर होगी, मजबूत होगी, तो भारत में वो कम इंटरेस्ट रेट पे भी निवेश करेंगे, यानी कि भारत एज अ बोरोवर कम पैसों में बाहर से, कम इंटरेस्ट में बाहर से पैसा ला पाएगा। और इस वजह से आप अगर देखें तो कहीं ना कहीं हमारा जो हाई credit rating होगा तो हमारे लिए इंटरेस्ट बर्डन कम हो जाएगा फ्यूचर के उधार के लिए। वैसे ही जो इन्वेस्टर्स हैं वो भी अगर आप देखें तो उन इकोनॉमीज में वो निवेश करते हैं जो मजबूत होगी। तो भारत की हायर credit rating बताती है कि भारत एक मजबूत अर्थव्यवस्था है, तो यहां की कंपनीज में वो दौड़े दौड़े निवेश करेंगे। वैसे ही रेगुलेटर्स भी अगर आप देखें तो इंश्योर करवाते हैं कि जैसे आईएमएफ नापती है कौन सी इकोनॉमी कैसी है, कैसा कर रही है, तो उनका कहना है कि जो इकोनॉमीज में इस प्रकार से रेटिंग लो है जिसका यानी दिवालिया होने के चांसेस ज्यादा हैं, तो उनके बैंक्स को, उनको हायर परसेंट ऑफ जो पैसा है वो लॉक करके रखना पड़ता है सरप्लस कैपिटल, जो बुरे वक्त में काम आएगा। लेकिन अगर credit rating इंप्रूव हो जाएगी तो वो कैपिटल का जो रिजर्व रेशियो है वो कम हो जाएगा, यानी कि हमारे जो बैंक्स हैं उनके पास पैसा फ्री हो जाएगा काफी ज्यादा, जो कि वो उधार देने के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इस प्रकार से भारत की अर्थव्यवस्था में भी इसके बहुत बड़े प्रभाव हो सकते हैं। अब दोस्तों यहां पे समझते हैं जरा भारत का क्या स्टैंड रहा है। भारत ने ये जो credit rating को लेके जो दो मुहापन रहा है, दोगला कहना गलत होगा, वो शब्द का प्रयोग नहीं करूंगा, तो दो मुहापन जो रहा है वो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो उसको 2021 के इकोनॉमिक सर्वे में नाम लेके एक्सपोज किया था। उन्होंने इकोनॉमिक सर्वे में कहा था कि अब इन रेटिंग एजेंसीज को ओवरहॉल करना चाहिए, credit rating जो करते हैं भारत को लेके कहीं ना कहीं उनमें एक बायस है। नाम लिया S&P, फिच, मूडीज, ये फॉरेन रेटिंग एजेंसीज हैं, ये भारत की अर्थव्यवस्था को जब ट्रिपल बी माइनस रेट करते हैं तो वो सही नहीं है। उस इकोनॉमिक सर्वे में कहा कि भारत की जो विलिंगनेस टू पे है अनक्वेश्चनेबली डिमॉन्स्ट्रेटेड है, आज तक एक भी सोवरेन डिफॉल्ट भारत का नहीं हुआ है। याद रखिएगा 1991 में भी डिफॉल्ट नहीं हुआ था, हम उधार देने से मना नहीं किए थे, सोना हमने गिरवी रखवाया था, लेकिन उधार देने से मना नहीं किया था। वैसे ही अगर आप देखें तो उनका कहना है कि जो भारत की एबिलिटी टू पे है वो अनमैच्ड है। उनका कहना है कि हमारा जो पूरा डेट है, फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड डेट, वो ऑलरेडी बहुत लो है। इसके सिवा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी भारत के बहुत हाई हैं, तो कोई मतलब ही नहीं बनता ये ट्रिपल बी माइनस रेटिंग का। आप देख सकते हैं इंडिया की credit rating फिच के अनुसार ट्रिपल बी माइनस, मूडीज का बी ए थ्री और वही इटली का भी है, एज it is Italy का है। फिच कह रहा है यहाँ ट्रिपल बी रहेगा। तो यहां पर दोस्तों देखने वाली बात क्या है, इटली की इकोनॉमी आप देख सकते हैं 2022 में 3.8% पे डिक्लाइन की, 2023-24 में स्टैग्नेट कर चुकी है, 1% के आसपास रही है। वैसे ही जो इटली का गवर्नमेंट डेट टू जीडीपी है 144%, 150% के रेंज में ऊपर नीचे घुमा है। यहां पर अगर आप भारत का गवर्नमेंट डेट टू जीडीपी देखेंगे तो ये केवल 83% है। ये दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट का मिला के डेट है। याद रखिएगा भारत में कुछ राज्य ऐसे भी हैं जो बहुत हाई डेट पे काम करते हैं और सेंटर के पास कटोरा लेके टाइम एंड अगेन आ जाते हैं। अभी रिसेंटली एक राज्य को मिला है 23,000 करोड़ जितना। तो इस प्रकार के राज्यों का भी डेट मिला दें तो भी इटली के डेट से बहुत कम है, लेकिन और भारत का इकोनॉमिक ग्रोथ काफी हाई है, लेकिन इटली और भारत सेम क्रेडिट में आप उसको रख देते हैं। यहां पे देखिए चाइना के साथ इन्होंने क्या किया, चाइना का आप देखें तो credit rating upgrade हुआ था ए प्लस से डबल ए माइनस 2010 में। भारत का इन्होंने कोई चेंज ही नहीं किया है। इंडिया का ट्रिपल बी माइनस रहा है 2009 से लेके 2015 तक का, ये आप देख सकते हैं सेम ट्रिपल बी माइनस, और अब 2024 हो गया, अभी भी वही है, कोई बदलाव नहीं। यहीं पर चाइना का क्रेडिट टू जीडीपी या डेट टू जीडीपी रेशियो आप देखिए कितना हुआ है। ये अगर आप देखें तो इस वक्त जब upgrade किया था A plus to double A minus उन दिनों में 142% होता था और अब ये बढ़ के 205% हो गया है। वहीं भारत का डेट टू जीडीपी आप देख लीजिए, लगभग बराबर है, कोई बदलाव नहीं है। तो क्यों भारत के साथ ये भेदभाव हो रहा है, यही सवाल उठाया गया था। दोस्तों भारत ने तो ड्रास्टिक स्टेप्स भी लेने की बात की थी। देख सकते हैं 2018 का ये न्यूज है कि ब्रिक्स का अपना credit rating एजेंसी हो। वैसे ही 2022 की बात है, चाइना डेली में भी ये न्यूज आ गया कि ब्रिक्स का अपना credit rating सिस्टम हो, और इस पर बात भी चल रही है, लेकर के भी शायद आएंगे। तो अब ये वेस्टर्न credit rating एजेंसी इसको बात समझ आ रही है। दोस्तों जो बात होती है ना, लातों के भूत बातों से नहीं मानते, बहुत विनती की नहीं माने, तो अब जब ये रियलिटी सामने आ रही है तो उस भय से वो समझ रहे हैं कि एक credit rating में जो upgrade करना है वो लेकर के आना होगा, वरना वो भी क्या हो जाएंगे, समय के साथ ऑब्सोलीट हो जाएंगे। तो वो ये बात समझ रहे हैं और इस वजह से भारत को कहीं ना कहीं पैसिफाई करने के लिए जो भारत डिजर्व करता है इंप्रूवमेंट इन credit rating, वो लेकर के वो आ रहे हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको एनालिसिस पसंद आई होगी। बाकी आप लोगों से निवेदन है, Twitter में kinjal अंडरस्कोर जी एस पे हमें फॉलो करें, वहां पे जैसे ही हमारे फॉलोअर्स बढ़ेंगे तो वहां पर भी हम कंटेंट लेकर के आएंगे। और साथ ही साथ Instagram पे भी फॉलो करें, तो आपको लिंक भी नीचे मिल जाएगा। bharat samvad ये you are Q R code है Instagram में, जहां से आप हमसे जुड़ सकते हैं। इसके सिवा और एक वीडियो आ रहा होगा, इसको अवश्य देखिएगा। इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, bharat samvad सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य दबाएं।